ये कथा राजगीर के पास दो छोटे छोटे जो उपनगर थे यानि छोटे छोटे उपनगर उनकी है एक उपनगर का नाम था उपतिस्य और दूसरे उपनगर का नाम था कोलित उपतिस्य और कोलित जो आज के नालंदा है उस नालंदा के आसपास या नालंदा ये उपनगर में आते थे जो राजगीर के पास थे कहते हैं सारी पुत्र नालंदया के ही थे ये जो कथा है ये भगनवान बुद्ध के जो दो अगर सावक हुए हैं यानि के जो सिस्से हुए हैं जो आगे अगनी रहे हैं राइट और लेफ्ट हैंड सारी पुत्र और महा मुगल्यान उनकी है धंपद नंबर 11 और 12 उसमें उपतिस से जो उपनगर था छोटा कस्वा या गाउं था उसमें एक बहुत रूपसी एक बहुत सद्धावान एक बहुत अपने काम में अगर्नी देयालू सदाचारी रुपेली एक महिला जिसका नाम सारी था उसका एक पुत्र हुआ उसको सारी पुत्र के नाम से जानते थे या उपतिस से बोला करते थे क्योंकि उपतिस से गाउं के नाम से लोगों की पहचान बहुत पुरानी रही है पंजाब के अंदर जो पाकिस्तान के अंदर पीछ लगाते हैं जैसे आपने मशूर कलाकार का नाम सुनाओगा राजिस खन्ना तो वो खन्ना जो लगाते हैं वो खन्ने के हैं इसलिए वो खन्ना लगाते हैं या जो भिंड़ा वाला नाम था वो भिंड़ा वाले उसके थे गाउं के या जो आज की डेट में जैसे इलावादी लगाते हैं या बदाईयों लगाते हैं या मुरदावादी लगाते हैं इस तरह के नाम वो पीछे लगाते थे तो सारी पुत्र को उप्तिस से भी बोलते थे और दूसरा जो गाउं था उसमें एक महिला थी उनका नाम था मोगली मोगली नाम था उनका एक पुत्र हुआ उसको बोलते थे कोलित या महा मोगलन ये दोनों बच्चे आपस में मिले इन दोनों बच्चों के घरों में जैसे सब के घरों में था क्योंकि सबी के पास खेट थे सबी के पास में जानवर थे तो खुब सबी के पास में मौज मरसी थी दोनों बच्चे आपस में पास पास में गाउं था मिले तो उन्होंने दोस्ती की और दोस्ती करने के बाद में बड़ी अच्छी दोस्ती उनकी चलती रहे थोड़े बड़े होने के बाद में वो राजगीर में एक मिला देखने के लिए गए मिला देखते समय उन्होंने देखा कि वहाँ नाच, गाना, मौज मस्ती, खाना ये सब चल रहा है तो दोनों को ये विचार आया क्या मनुष्य इसी निये पैदा होता है कि ये खाता रहे, पीता रहे, मौज मस्ती करता रहे, गाना गाता रहे और ये सब क्रिया कलाब करता रहे, क्या यही मनुष्य का उद्देश से है क्या मनुष्य इसी के लिए बना है ये विचार दोनों के मन में आया और आपस में बाचित की तो ये विचार आगे बढ़ा आगे बढ़ने के बाद में ये हुआ कि हमें खोजना चाहिए कि आखिर हम क्यों बने हैं प्रकती ने हमें रचना क्यों किया है या हम प्रकती के सबके उपर के हिस्से में जो चेतना युक्त हैं, वो चेतना का क्या काम है, वो कैसे काम करती है ये जब अपने आपको जानने की और निज्ज को जानने की और अपने वारे में जानने की जिस व्यक्ति में इक्षा उत्पन हो जाती है फिर उसे chain नहीं मिलता क्योंकि फिर वो जानवर से मनुस्य बनने की सेड़ी में आ जाता है जानवर नहीं सोच पाता उनकी चेतना इतनी नहीं होती मगर अगर मनुस्य है और उसकी चेतना में यह आ गया कि वो यहाँ प्रत्वी पे कर क्या रहा है बागी सारी चीज़े तो आर्टिफिचल है मगर जब वो अपने वारे में निज़ के वारे में सोचना सुरू कर देता है और यह सोचना सुरू कर देता है कि वो यहाँ प्रत्वी पे क्यों पढ़ा हुआ है क्या कार्रे उसका है उद्दिश से क्या है जीवल क्या है क्या यही जो कुछ चला है तब जब तक वो सवालों के जवाब नहीं मिलते तब तक बड़े दिख्कत होती है उनको भी बड़े दिख्कत हुई उन्होंने दौनोंने आपस में मिलके और सोचा के किसी व्यक्ति से पता करें कोई हमारा सास्ता मिल जाए, कोई हमारा टीचर मिल जाए, कोई हमारा सिक सीखने के बाद में उन्होंने ये देखा कि दोनों ने कि बात बरी नहीं, जो हम प्रसन पूछ रहे हैं वो हमें जवाब नहीं मिला तो उन्होंने आपस में तै किया कि हम दोनों अलग-अलग दिसाओं में ढूंडेंगे और जिसको अगर प्रसन का जवाब मिल जाए तो वो दूसरे वो आगे तुरंत बताएगा ऐसा प्रण करने के बाद में दोनों अलग-अलग दिसाओं में चलेएगे सारी पुत्र को एक भिखको मिला घूमता हुआ जो बहुत सान्त और बहुत चित्से और जिसके चेहरे पर नूर था और जिसके चेहरे पर चमकती वो भिक्चटन करता हुआ जा रहा था सारी पुत्रन देखा कि इसमें कुछ अंतर है बाकी जो लोग हैं परिविजक हैं यानि जो घर छोड़के आते हैं उसमें तोड़ा सा अंतर है तो उसने कहा कि जड़ा ठेरो और मुझे ये बताओ कि आपके गुरू कौन है और क्या सिखाते है उस भिक्चू का नाम था असजीत उसने कहा कि मैं तो अभी अभी भिक्चू संग में दाखिल हुआ हूँ अभी अभी मैंने क्लास लेनी शुरू की है अभी अभी मैंने कॉलिज जॉइन किया है हमारे जो टीचर है वो बुद्ध के नाम से जाने जाते है तो उनने कहा क्या सिखाते है असजीत ने कहा कि मैं जाता तो जानता नहीं क्योंकि मैं अभी अभी क्लास में भरती हुआ हूँ मगर वो ऐसा कहते हैं कि दुनिया में जो भी चीजें होती है जो भी act होते हैं, जो भी कारणे होते हैं, उन कारणों का एक निश्चित कारण होता है, वो जो कारण है, उससे जो उत्पन होता है, उत्पाद उत्पन होता है, वो फिर कारण बन जाता है, और हर एक सभी प्राकर्टिक चीजों का एक कारण है, उस कारण से वो पैदा होते है और वहीं से दुख पैदा होता है और दुख को खतम करने का तरीका भी वो बताते हैं बस इतना सुनना था क्योंकि सारी पुत्र बहुत दनों से ढून रहे थे और बुद्धी में पारंगत हो गए थे ये बात बलकुल नहीं थी, ये कारण बलकुल नहीं था, ये सिध्धान बलकुल नहीं था, ये टेक्निक बलकुल नहीं थी जो उन्हें अब तक नहीं मिली उनको तुरंट क्लिक की और जिसको बात तुरंट समझ में आ जाती है वो उस समय भी सोतापन हो सकता है यानि उसका मुक्ति का मार्ग, ग्यान का मार्ग खुल सकता है और वो सुनते ही सोतापन हो गए कि ये बात बिल्कुल सच है क्योंकि उन्होंने जान लिया सरीर पे और वो दोड़े दोड़े गए और उन्होंने महा मोगलन को जैसा कि उनके साथ में निश्चित हुआ था उन्होंने वो सारी बात बताई महा मोगलन ने कहा कि ये बिल्कुल ठीक बात है उन्होंने कहा आओ चलो अपने जो टीचर हैं, गुरू हैं, संजे उनसे विदाई लेते हैं और उनको बताते हैं उनको निवदन करेंगे कि आप भी चलें उन्होंने वहाँ जितने भी और सिस्य थे उनको भी ये बात बताई और कहा कि हम लोग जा रहे हैं तो बाकी जो उनके साथ ही थे उनको भी साथ ले लो जब आप चाही रहे हो तो सारे के सारे साथ ही उनके लिए जाने के त्यार हुए उन्होंने संजे जो टीचर थे गुरूजी थे उनसे आग्या मांगी उनसे आग्या मांगी तो संजे जो टीचर थे उनको अपनी गद्धी का अपने टीचर होने का अपने उंचे स्थान होने का बड़ा ही राग हो चुका था और उन्होंने सारी पुत को कहा मुगलन कहा कि आप दोनों मुझे छोड़ के मत जाओ अब हम तीनों टीचर हैं हम तीनों गुरु हैं हम तीनों मिलके यह जो हजार सिस्से हैं इनकों सिखाएंगे और आप भी टीचर हो मैं भी टीचर हूँ आप मत छोड़ो तो सारी पुत्र ने कहा कि जो आप सिखा रहे हैं उसमें सार नहीं है उसमें वो essence नहीं है उसमें वो बात नहीं है जिससे कि हम जीवन में विवमुक्त होके जाएंगे मेरा निवदन यह है कि आप भी चलिए और जहां सीखनों को मिलें वहां से सीखना चाहिए क्योंकि हमें सीखना ही हमारा काम है और सीख के सिखाना जरूरी है तो संजे तयार नहीं हुए बहुत ज़ीदा धिकत होने के बाद संजे ने कहा कि आप दोनों छोड़के चले जाओ यह सारे लोग जा रहे हैं चले जाओ मगर इस दुनिया के अंदर मूर्कों की कमी नहीं है इन फैक्ट इस दुनिया के अंदर मूर्ख लोग बहुत ज़ादा है अग्यानी बहुत ज़ादा है मुझे तो बहुत सारे सिस्से मिल जाएंगे और आपको साइद अच्छे टीचर ना मिलें इसलिए आप जाके सीको और मेरी मठ और गद्धी चलती रहेगी क्योंकि जब तक मूर्ख हैं तब तक गद्धी को और मठ को चलाने में कोई दिक्कत मुझे नहीं आएगी सारी पुत और महा मोगल लैंड अपने हजार साथियों के साथ भग्नमान बुद्ध से सिक्षा प्राप करने लिए उनकी स्कूल की दरफ चलेगे और वहां जाके उन्होंने ये सारा व्रतान्त ये सारी बात उन्होंने वहां भग्नमान बुद्ध से बताई तब भग्रमान बुद्ध ने जो बात कही वो गाथा नंबर 11 और बारे में आती है गाथा नंबर 11 और बारे में ऐ सारे सार मतिनो सारे चै आसार दस्सिनो तै सारंग नै अधिकच्छनती मिच्छा संकप गोचरा इसका मतलब है कि जो व्यक्ति असार में सार को ढूनता है यानि कि बेकार बात में काम की बात ढूनता है और सार में जो अच्छी बात है उसमें वो बेकार की बात को देखता है दस्सन करता है उसको कभी भी सार प्राप्त नहीं हो सकता जो हमेशा जूटे संकल्पों के साथ में रहता है या उनमें ही भिर्मनत करता रहता है या जूटे संकल्पों को मानता है ये बात भगवान बुद्ध ने पहली गाथा में गाथा नमर 11 में कही इसमें ऐसारे का मतलब जो है वो है कि ऐसार यानि सार का ना होना सार मतिनों का मतलब है जो सार को प्रग्या के हिसाब से देखे सारे चे आसार दस्टनों और जो सार में ऐसार का दस्टन करे तैसारंग ने अधि गच्छंती ने माने नहीं अधि माने प्राप्ट करता है चंती माने आती है उसको सार कभी नहीं आता मिच्चा संकल्प गोचरा जो गोचर करता है यानि कि घूमता है गोचर माने वैसे होता है गाया को चराना या भिर्मन करना या घूमना तो मिच्चा संकल्प गोचरा जो जूटे संकल्पों में घूमता है या जो जूटा संकल करता है उसको सार कभी प्राप्त नहीं होता जो अच्छी बात में खराब बात ढूनता है और खराब बात में अच्छी बात ढूनता है फिर इसको उन्होंने गाता नमबर बारे में कहा है सारंग चे सार्तो यत्वा यानि कि जो अच्छी बात में अच्छ की बात है उसको वो बेकार की बात से ही जानता है यानि कि जो अच्छी बात को अच्छी बात की तरह जानता है खराब बात की तरह जानता है तैसारंग अधिक अच्छती वो अच्छी बात को प्राप्त कर लेता है सम्या संक्रप गोच्रा जो सम्मक यानि जो अच्छा यह बात भग्नवान ने संजे परिवरज्जक जो थे जो उनके पुराने टीचर थे उनके विसे में कही और यह धंपत की गाथा नंबर 11 बारे धन्यवाद